Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, oil India limited की सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों फाइनेंशियल रिजल्ट आउट हो चुके हैं। साथ में कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया है 4.5 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का, जिसका रिकॉर्डेड 22 नवंबर का रखा गया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स है और करोड़ में नंबर्स दिए गए। इनकम 6670 करोड़ का, जो कि प्रीवियस क्वार्टर में 6029 करोड़ था। सितंबर 21 क्वार्टर में 3678 करोड़ का इनकम था। कंपनी का income quarter on quarter, year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट्स कंपनी का जो निकल के आया है इस बार का, अगर देखिएगा तो कंपनी का जो प्रॉफिट 1720 करोड़ का है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर 1555 करोड़ था। सितंबर 21 क्वार्टर में 504 करोड़ का प्रॉफिट था। Profit quarter on quarter, year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रही है। EPS eighteen sorry fifteen point eight seven rupees का है। पिछले क्वार्टर पिछले साल की कंपनी में तेजी देखने को मिला। तो गाइस यहाँ पे देखिएगा तो कंपनी की जो फिनेंशियल रिजल्ट है बहुत ही शानदार देखने को मिल रही है, बहुत ही अच्छी रिजल्ट कंपनी ने पेश किया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के स्टैंडर्ड कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि नंबर्स करोड़ में दिए गए हैं। इनकम 10,463 करोड़ का है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 11,645 करोड़ था। सितंबर 21 क्वार्टर में 7,420 करोड़ का इनकम था। कंपनी का इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा डाउन हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट्स कंपनी का जो निकल के आया है 2115 करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 3230 करोड़ था। सितंबर 21 क्वार्टर में 1454 करोड़ का प्रॉफिट था। प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन हुआ बिकॉज इनकम में डाउन हुआ था, लेकिन ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट्स में तेजी देखने को मिला है। EPS 17.48 रुपीज़ का पिछले क्वार्टर से डाउन देखने को मिला है, बट पिछले साल से यहाँ पे इंक्रीज किया। तो यहाँ पे देख सकते हैं standard consolidated financial result company ने बहुत ही ज़्यादा एवरेज देखने को मिला, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट बहुत ज़्यादा वीक देखने को मिला। अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे guys crude oil, natural gas, refinery product, LPG, pipeline transportation, renewable energy और अदर्स, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि एवरेज देखने को मिला है। तो गाइज अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.